स्वागतम सुस्वागतम। स्वागत है मित्रों आपका हमारे YouTube channel Dalithoan Ki Kahaniyah में। चलिए Acharya Kolakaluri Enoch जी की कहानियों का रसानंद लेते हैं। धनवान किसान बोर कुओं नलकूपों को खुदवाने लगे तो निर्धन किसान उधार लेकर उससे नलकूप खुदवाने लगे थे। केवल भाग्य पर आधारित नलकूपों से आने वाले जल से चार पांच साल तक खेती चलती रही, किंतु बाद में उसका नामो निशान भी मिट गया था। जिन नलकूपों द्वारा थोड़ा बहुत पानी मिलता था वह भी बिजली की कटौती से, नलकूपों के काम ना करने से पर्याप्त फसल नहीं उगी। जो कुछ थोड़ा बहुत हुआ भी था वह बिचौलियों के हाथों में लगकर लागत की पूंजी भी नहीं मिली थी। जो भी रकम प्राप्त होती थी वह ब्याज चुकाने के काम में भी नहीं आ पाती थी और किसान भुखमरी की स्थिति में जीवन बिताने को बाध्य हो रहे थे। खेती एक बड़े जुए के रूप में बदलने लगी थी। संपन्नों को चाहे फसल पके या धान पके, दो तीन साल तक किसी भी प्रकार का भय नहीं रहता है। साधारण किसानों का जीवन ही दुर्भर हो गया था। फसल पकने पर भी भूख मिटाने वाले किसान भूख से बिलबिला रहे थे। उन किसानों का जीवन हर दिन एक समस्या बनकर खड़े होने पर त्योहार उत्सवों की बात कौन सोच सकता है। पढ़ाई लिखाई कहाँ कराई जा सकती है, शादी ब्याह आदि क्या करा सकते हैं। विवाह योग्य कन्याओं का विवाह उधार या मांग कर उसके बेटी के प्रति अपना कर्तव्य निभाने वाले किसान उधार के लिए मूलधन और ब्याज को ना चुका पाकर अपने जीवन का अंत ना कर लेने वाले दुर्भाग्यशाली किसान आदि गरीब लोग कहाँ नहीं हैं। भूख की व्याधि को सहन नहीं किया जा सकता है। उधार का दुख जीने नहीं देता है। निराशा और निस्पृहा के मनुष्य को ऊपर से नीचे तक निचोड़कर रख देने पर भी जीवन पर मोह और प्राणों पर आशा किसानों को जीवन मरण के प्रागंड में बाहर या भीतर उसे ठेलते ही रहते हैं।
देश को अन्न प्रदान करने वाला अन्नदान किसान, देश की रीढ़ की हड्डी समान किसान, रीढ़ की हड्डी के टूटने से किसान के रूप में ना रहकर जीने को मजबूर हो रहा है। किसान अपने अहम का त्याग कर खेतिहार मजदूर के रूप में काम करने लगा है। मजदूर बना है, हमाली बना है, बोरों को ढुलाई करने लगा है, रिक्शा चलाने लगा है, ऑटो के लिए उधार कर रहा है, चाय के बंकों को चला रहा है, क्लीनर की तरह काम कर रहा है, सर्वर हो गया है, याचना भी कर रहा है, फिर भी जीवित ही है, मर नहीं रहा है। रमप्पा को निराशा होने लगी। आकुतोट ग्राम के अधिकांश लोगों के पास खेती के लिए जमीन है। बहुत लोग खेती करते हैं। लुहार, कुम्हार, धोबी, नाई आदि अपनी कुल वृत्ति को करते हुए खेती का काम भी कर रहे हैं। कम्मा, रेड्डी, बलिजा किसान कुछ लोग ही हैं। बोए, कुरव किसान आदि संख्या में हैं। करमप्पा के अलावा ब्राह्मण नहीं के बराबर हैं। मुसलमानों के यहाँ खेत नहीं है। उनमें से कुछ लोग रुई धुनने वाले हैं। रुई धुनने का काम ना होने पर सभी मुसलमान खेतिहार मजदूरों का काम करते हैं। कुछ लोग बुनाई का हुनर जानते हैं। बुनकर का करने वाले में धर्मावरम की रेशमी साड़ियाँ बुनने में अच्छा हुनर ही नहीं हासिल किया है, अपितु काफी नाम भी कमाया है।